नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सत्यम श्रीवास्तव और सैटरडे के नेशनल और इंटरनेशनल प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं central vigilance commission यानी केंद्रीय सतर्कता आयोग के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग केंद्रीय सतर्कता आयोग के बारे में। देखिएगा, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना के संथानम समिति, ध्यान रखिएगा ये आपके लिए समिति बहुत इंपॉर्टेंट है, के संथानम समिति की सिफारिशों के आधार पर 1964 में की गई थी। इसमें तीन सदस्य होते हैं जिसमें मुख्य सतर्कता आयुक्त और दो अन्य सदस्य होते हैं जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के अनुमोदन पर प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता तथा केंद्रीय गृह मंत्री के द्वारा किया जाता है। ओके, हम लोग जब डिस्कस करेंगे पॉलिटी तो हम लोग पॉलिटी में बहुत अच्छे से देखेंगे कि राष्ट्रपति जी तो सिर्फ नाम मात्र के होते हैं, वास्तविक अनुमोदन किसका होता है? प्रधानमंत्री जी का होता है। और इन्हीं के अनुमोदन पर ही कौन, राष्ट्रपति जी क्या करते हैं, इनकी नियुक्त करते थे। इस चीज़ को हम लोग बहुत अच्छे से आगे डिस्कस करेंगे। देखिएगा, इनका कार्यकाल चार वर्ष या पैंसठ वर्ष क्या है जो पहले पूरी हो जाए। अब एक बात जरा समझिएगा, जैसे अगर किसी की एज है साठ साल तो ये चौंसठ साल पर रिटायर हो जाएगा, यानी इसका कार्यकाल कितना हो गया, चार साल का पूरा हो गया, यानी टेन्योर उनका चार साल हो गया। मान लीजिए किसी की एज है सिक्सटी थ्री, तो जैसे सिक्सटी फाइव पर होंगे ये तुरंत रिटायर हो जाएंगे, क्योंकि इनका जो अपर लिमिट क्या है सिक्सटी फाइव ईयर है, जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा। इसलिए लिखा है क्या, चार साल हो या पैंसठ वर्ष हो, दोनों में से जो पहले पूरी हो जाए इंसान रिटायर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। देखिएगा, किसी भी विषम परिस्थिति, किसी भी विषम परिस्थिति में दिवालिया, चरित्रहीन या अपराधी में मुख्य सतर्कता आयुक्त को राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के वेतन व भत्ते यूपीएससी के अध्यक्ष के समान तथा अन्य सदस्य के वेतन व भत्ते यूपीएससी के अन्य सदस्य के वेतन व भत्ते के बराबर होते हैं। अब ध्यान रखिएगा, जो आपका UPSC union public service commission है, तो जो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त होता है उसका जो वेतन भत्ता होता है इनके अध्यक्ष के बराबर होता है। उसी प्रकार इनके जितने भी cvc के सदस्य होते हैं, cvc के जितने भी सदस्य होते हैं उनके जो वेतन भत्ते होते हैं वो यूपीएससी के अन्य सदस्य के वेतन व भत्ते के बराबर होते हैं। तो इस बात को आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ओके, अब हम लोग जरा सा इसके कार्य के बारे में देखते हैं। देखिए, केंद्रीय सरकार के निर्देश पर ऐसे किसी भी विषय की जांच करना जिसमें केंद्र सरकार या इसके प्राधिकरण के किसी कर्मचारी द्वारा भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अठासी के तहत कोई अपराध किया गया। ध्यान रखिएगा, अगर कोई घूसखोरी करता है या कुछ भी ऐसा करता है जो, अ, केंद्रीय प्राधिकरण उन्नीस सौ अठासी के खिलाफ है, तो ये क्या करेंगे, जांच करेंगे। ओके, अगला हम लोग देखते हैं केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी CBI, central bureau of investigation, इसको हम लोग CBI भी बोलते हैं। देखिएगा, CBI का उद्गम विशेष पुलिस स्थापना एसपीई से उन्नीस सौ इकतालीस में हुआ था। एसपीई की स्थापना विशेषता द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारत के युद्ध तथा आपूर्ति विभाग के साथ लेन देन में रिश्वतखोरी रोकने तथा जांच करना था। ध्यान दीजिएगा, जब हम लोगों का द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था उस टाइम पर क्या था, जो SPE है, इसका मुख्य कार्य ये था कि जो एक विभाग से दूसरे विभाग में पैसे जाते हैं उनकी रिश्वतखोरी ना हो या ऐसा ना हो कि बीच में उनको कोई गबन कर ले, तो उसका विशेष कार्य था। अब देखते हैं CBI का वर्तमान स्वरूप। देखिएगा, इसकी वास्तविक स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ के संथानम समिति की सिफारिश, ध्यान रखिएगा के संथानम समिति की सिफारिश पर गृह मंत्रालय के संकल्प के द्वारा किया गया था तथा इसके संस्थापक निदेशक श्री डीपी कोहली जी थे। CBI के निदेशकों का कार्यकाल दो वर्ष का होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो CBI के निदेशक होते हैं उनका कार्यकाल कितना होता है, दो वर्ष का होता है। ओके, हम लोग आगे देखते हैं। देखिएगा, इनकी नियुक्ति तीन सदस्यों की समिति द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है, जिसमें प्रधानमंत्री अध्यक्ष होते हैं, लोकसभा में विपक्ष का नेता व सीजीआई इसके अन्य सदस्य होते हैं। ओके, आगे देखते हैं इसके कार्य कार्य क्या होते हैं। केंद्र सरकार के कर्मचारी के भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी और दुराचार तथा राज्य के अनुरोध पर किसी सार्वजनिक महत्व के मामले की जांच, किसी गंभीर अपराध जिससे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रभाव होता हो उनकी जांच करना CBI का कार्य होता है। आई होप आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching full video. Thank you, thank you so much.